अज जो अभी जो जिस साइट पे हैं ये है बिहार बोनी और बिहार गॉवर्मेंट डॉट इन देखें इसको समझना बहुत जरूरी है यहाँ पे एक ओप्सन दिया गया है सर्विसेस का ठीक है सर्विसेस में आप जाएंगे देखें क्या-क्या मिलता है क्या-क्या करना ओता है आपको बताते हैं बिहार जमीन से related सारा कुछ यहाँ पे अभलेवल है अभी जो आप देख रहे ना यह Advanced Search के ऑप्सन पर आपको जाना है जो आप Advanced Search का ओप्सन देख रहे न तो उस पर जाइए आप Advanced Search पर ठीक है उस पे click करते हैं देखिए जैसे ही click करेंगे तो एक ऐसा interface हमको मिलेगा इसमें देखिए क्या क्या है इसमें जो सबसे पहले है कि online ये देख रहे हैं आप registration जो है 2016-16-16-15 और 2005 से पहले इसमें जो है बहुत लोगों का जो है एक तरह से जो कागजात है वो नहीं मिल रहा था तो आप खुद से यहां से चेक किजिए आप जाईए जो है एक तरह से भूमी जानकारी बिहार गवर्मेंट.in पे जाईए सर्विशेस में जाईए एडवांस सर्च को अपैन कीजिए और इसमें आप देखिए का आपका जो भी है मतलब जमीन का रेश्टी हुआ कब हुआ पहले पुराना भी है तो इस पे डालिए और क्या करते हैं दोजार चे से पंद्रह का बीच का जाल के देखिए हो सकता है 100% इन्फोर्मेशन ना मिले लेकिन फिर भी बहुत हत्तक इन्फोर्मेशन अगर बोलें तो 50% इन्फोर्मेशन एविलेबल है और 2016 के बाद लगभग 100% इन्फोर्मेशन एविलेबल कर दिया गया मतलब अगर जमीन का रेजिस्ट्री होता है तो ओनलाइन जो है दिखा दिया जाता है ठीक है देखिए हम आपको करके भी दिखाते हैं और यहां पर बताते हैं सबसे पहले कि जैसे अभी यहां पे जो है सबसे पहले आप जाते हैं यह चीज इस पे जाते हैं और इस पे सलेक्ट करते है और यहां पर Location, यह जो है, Circle को Select करते हैं, यह Circle को Select करते हैं, यह पुराइनी है, जो आप देख रहे हैं, मतलब कोई भी जो है, Select कर लेते हैं, कोई भी नंबर डाल देते हैं, जो भी मन अए है, ऐसे कुछ जो भी अए, यह उड़ा, किसन गंज, ठीक है, जो भी है, तो उसको ह एक नंबर जो है हम डाल देते हैं माल लेते हैं कि कोई नंबर कज होगा जिसे कोई नंबर का अगर वह सा तो इंफॉर्मेशन कुछ भी सारा डाल दी देखिए यहां पर आ गया ठीक है अब इसको दोनों को ब्लैंक भी छोड़ देते फिर भी जैसे है वह आ जाता मतलब यहां करके देते तो यह एल और कर देते हैं मतलब यह जो है न तो ओल में जो है अच्छे से समझ में आएगा जीस के क्लिक कर दिए तब जो इनफॉर्मेशन सर्च कर रहा है मतलब इसमें इसके में सारा जितना भी हुआ हैो सबका जानकार देखिए टोटल 24 निकल के आपको यहां पे दिखा रहे हैं टोटल जो है यह 24 है ठीक है रिजल्ट एक ही बुक टाइप में हो सारा 24 जो ट्रांजेक्शन हुआ है ना वो लेंड का वो सारा इंफॉर्मेशन आपको दिखाएगा ठीक है आप देखिए सबसे पहल किलिक कर देते हैं किलिक करने के बाद पूरा डिटेल जो है उसका आप देखें यहां पे खुल गया और खुलने के बाद देखिए यह टोकन नमबर भी दिया रहता है रहता है डिट नमबर भी दिया हुआ रहता यह डिट नमबर भी जरूरी होता है डेट दिया हुआ रहत तो इसलिए कागज से ज़्यादा सीक्योर अउनलाइन है इस बात को आप समझें तो यह जो है यहाँ पर और यह सारा नाम हो गया उसारा जो एड्रेस हो गया उसके बाद पूरा यह जो है यहाँ पर दिया हुआ है किसको लिखा गया ठीक है सारा जो है पार्टी है अच्छा लेंड जो है न यह सारा यहाँ पर यह स्थाना उसके बाद जो भी एग्रिकल्चर है मार्केट वैलु है ठीक है फिलोट का यह खाता यह है ठीक है एरिया जो लिखा गया वो सारा कुछ और चोहदी आप चोहदी को देखिए चोहदी भी यहाँ पेमेंसन होता है का आपका बगल बगल कौन है और यह जो है 100 परसेंट जरूरी होता वह मतलब यह अगर गलत हो गया ना तो जमीन का पोजीशन भी कर जाता है तो इसलिए जमीन जब भी रजिस्ट्री होता है तो जमीन का चोहदी सबसे ज्यादा इन्पोर्टेंट अब यहां पर होना चाहिए कि जमीन का चोहदी गलत नहीं होना चाहिए यह सौपरतीसर सभी होना चाहिए ठीक है अपना लेंड का पोजीशन इस धंग से आप बना के दें जो कोई दिक्कत नहीं हो तो यह देखिए सारा कुछ है यहां पर क्या होता है वो क पूरा जो है प्रोसेस है मतलब यहां से आप इसको प्रिंट कर सकते हैं आप इसको जो है निकाल सकते हैं सारा कुछ देख सकते हैं सारा कुछ पता लगा सकते हैं अगर आपका पुराना कोई भी दस्ताबेच नहीं मिल रहा है अगर एविलेबल है तो चेक करके देख सकते हैं DSRO है तो वहाँ जाईए वहाँ उसके बाद जो है उस office में जो आपका वहाँ है उसके लिए duplicate copy के लिए आप आप आवेधन कीजिए और ये भी दीजिए का आपका जो copy है वो तरह से हो गया कोई कारण बस उसके लिए जो भी आपको duplicate copy कहीं से अगर आपको लाके देगा अगर ऐसा कुछ आपका जो है डिटेल है ठीक है निकाल के देगा तो ये जो है सारा मतलब सब रहता है एक रजिस्टर बना हुआ रहता है और रजिस्टर का भी copy त्यार रहता है तो ऐसा नहीं होता है कि सारा डॉक्मेंट जो है इदर उदर हो जाए ठीक है ये संबाब नहीं होता है वो इतना असानल रिजिस्टर का जो है duplicate copy त्यार होके सब जगा भेजा भी जाता है तो ये सारा एक साल का पूरा information त्यार किया जाता है तो ये इतना असान नहीं होता है कि मतलब एक जगा से गरबरा फट गया पेज फट गया तो सब जगा का हो जाएगा तो इसलिए मिलता है तो जिन लोगों का बहुत लोगों ने comment किया कि मेरा ये कागज नहीं मिलदा नहीं पता चल रहा है तो आप इस तरीके से कर सकते हैं आप वहां पे जो है information के लिए जाईएगा ठीक है जो उसका process है duplicate copy के लिए अवेधन करना है हो सकता है उसके लिए आपको एफेडेविट मांगा जाए जिसको सपत पत्र बोलते हैं है ना वो क्या होता है उस पर भी मेरा वीडियो है आई बटन में लिंक है आप जाके देख सकते हैं ठीक है और ये सारा कुछ करने के बाद जो है आप अप इनका मालिक जो है कोई और बन जाएगा सबसे बरा दिक्कत यह अगर आप लोगों का भी जमीन संबंदित कोई भी समस्या है तो कमेंट करके पूछी है वीडियो के माद्यम से जवाब देने का परियास करेंगा अगर आपको वीडियो चला लगा वीडियो को लाइक जरू क अगले वीडियो में तब तक के लिए जयें